एक सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट बॉक्स में पूछा था कि सर website se paise kaise kamate hain, तो आज का वीडियो इसी टॉपिक पे रहेगा। इसमें मैं बताऊंगा कि कैसे आप website se paise kamate hain, how to earn money from website. दोस्तों, website se paise kamane का कोई एक तरीका नहीं होता है। Website se paise kamane के कई तरीके होते हैं। अलग-अलग लोग अलग-अलग तरीके से website से पैसा कमाते हैं। आज मैं आपको एक के बाद एक सभी तरीके बताऊंगा कि कैसे आप घर बैठे अपने लैपटॉप या फिर अपने मोबाइल फ़ोन से website से अर्निंग करेंगे। ये अर्निंग आपकी 1000 से लेके 1 लाख रुपए महीने तक की हो सकती है या फिर इससे ज़्यादा भी हो सकती है। मैं आपको कुछ ऐसे एग्जाम्पल भी बताऊंगा जो कि महीने के 1 लाख से भी ज़्यादा अर्निंग करते हैं और वो किस माध्यम से website से पैसा कमाते हैं। Website से पैसा कमाने के कई तरीके होते हैं। जनरली जो भी website से पैसा कमाते हैं वो ज़्यादातर अपने ब्लॉग पोस्ट के ही द्वारा बताते हैं, यानी कि ब्लॉग बना लीजिए, ब्लॉग पर कंटेंट लिख दीजिए और उस website से आप गूगल एडसेंस से अर्निंग करेंगे। लेकिन ऐसा नहीं है। Website से अगर पैसा कमाना है तो मल्टीपल सोर्स को आपको यूज़ करना पड़ेगा। मैं ये तो नहीं कह सकता कि किस website टाइप की, किस टाइप की website में कितना पैसा आप कमाएंगे, लेकिन हाँ, आप सभी टाइप की website से अच्छा पैसा बना सकते हैं और अच्छी अर्निंग भी कर सकते हैं। और ये website आप अपने किसी लैपटॉप या कंप्यूटर के आपको रिक्वायरमेंट नहीं है, यानी कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी, आज आजकल सिंपल है, अपने मोबाइल फ़ोन से भी आप अपनी website क्रिएट कर सकते हैं। आजकल तो वर्डप्रेस एक कॉमन सोर्स हो चुका है, आप वर्डप्रेस से भी अपनी website क्रिएट कर सकते हैं। एक वीडियो मैंने बताया था जिसमें मैंने बता एक वीडियो मैंने बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि आप वर्डप्रेस के जो ऐप है उससे भी अपनी website क्रिएट कर सकते हैं। तो सोर्स बहुत सारे हैं, आपको डिसाइड करना है कि आपको किस टाइप की website बनाना है। लेकिन थोड़ा सा आपको मैं बता दूं, कुछ चीज़ें आपकी रिक्वायरमेंट रहती है एक website क्रिएट करने के लिए, यानी कि आपको website बनाना है तो उसके लिए आपको एक डोमेन चाहिए और एक होस्टिंग चाहिए। डोमेन क्या होता है? डोमेन बेसिकली जैसे कि किसी website का नाम होता है, जैसे कि Facebook dot com, Google dot com या फिर इंस्टाग्राम डॉट कॉम, तो जो, या फिर आप कह सकते हैं कि डॉट इन करके भी website बनती है। तो जो ये यू आर एल होता है इसी को डोमेन कहा जाता है। तो ये डोमेन आपको ख़रीदना रहता है। ये डोमेन मुश्किल से आपके हज़ार पाँच सौ रुपये में डोमेन अवेलेबल हो जाता है। ये उसके आ, मतलब डिमांड के ऊपर रहता है। अच्छे डोमेन नाम लेते हैं तो वो थोड़ा महंगा मिलता है, वो भी बारह सौ रुपये में अराउंड आपको मिल जाता है। वही अगर आप एक चीपेस्ट डोमेन लेते हैं तो वो पाँच सौ रुपये चार सौ रुपये में अवेलेबल हो जाता है। डोमेन कंपनियां कई होती है जहां से आप डोमेन खरीद सकते हैं, यानी कि अगर गोडैडी जिसका एडवर्टाइजमेंट आता है टीवी पर, अगर गोडैडी से आप डोमेन खरीदते हैं तो आपको ये थोड़ा महंगा मिल सकता है, बजाय अगर दूसरी जो चीपेस्ट डोमेन प्रोवाइड कंपनियां हैं उनसे अगर डोमेन लेते हैं तो वो आपको सस्ता मिल जाएगा। तो ये आपके ऊपर है, मैं उसके ऊपर एक अलग से ट्यूटोरियल लेके आऊँगा। मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना कि कैसे हमें website बनाना तो उसके लिए डोमेन कहाँ से फाइंड करें और कौन सा सस्ता मिलेगा, अलग कभी बताएंगे, आप कमेंट करना। दूसरी बात आती है होस्टिंग की। तो दोस्तों होस्टिंग जिस पर आपका जो भी Website का जो भी डेटा है वो सर्वर रहता है, मतलब वो स्टोर रहता है, उसे होस्टिंग कहा जाता है। तो होस्टिंग कंपनियां भी अलग-अलग होती है, आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से होस्टिंग कंपनी परचेस कर सकते हैं। जैसे कि जो सबसे पॉपुलर जो होस्टिंग चलती है वो ब्लू होस्ट की चलती है। मैं नीचे लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप जाके ब्लू होस्ट से अपनी होस्टिंग परचेस कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप इस लिंक से उसे परचेस करते हैं। तो ब्लू होस्ट सबसे ज़्यादा अभी डिमांड में चल रही है। इसके अलावा भी दूसरी होस्टिंग कंपनियां हैं, जैसे कि ए टू होस्टिंग, आपकी स-, आपकी जैसे होस्टिंगर, होस्ट गेटर, इस टाइप की कई होस्टिंग कंपनियां हैं। लेकिन सबसे अच्छी ब्लू होस्ट है जो कि मैं भी यूज़ करता हूं पर्सनली से आपको, इसलिए आपको वही बताऊंगा जो मैं यूज़ करता हूं अपने ब्लॉग में। तो खैर ये होस्टिंग डोमेन की बात हो गई। हम बात कर रहे थे कि how to earn money from website. तो ये दोनों रिक्वायरमेंट चाहती है आपको Website बनाने के लिए। इसके बाद आप वर्डप्रेस से ईजिली अपनी Website क्रिएट कर सकते हैं, चाहे आप किसी भी टाइप की Website बना सकते हैं। Website मेजर जो सोर्स होते हैं वो कौन-कौन सी होती है और उन कौन-कौन सी Website से कितना आप महीने का पैसा कमा सकते हैं, यह भी मैं इन्हीं इसी आगे वीडियो में बताऊंगा। और साथ ही आप उस Website का क्या-क्या यूज़ कर सकते हैं यह भी मैं बताऊंगा। तो कम्प्लीटली चलिए हम मोबाइल या फिर लैपटॉप की स्क्रीन पर आपको लेकर चलता हूं, वहीं पर आपको मैं एग्जाम्पल लाइव प्रूफ के साथ दिखाता हूं कि कौन-कौन सी Website आप बना सकते हैं, किस-किस टाइप की Website बनती है और किस-किस कितना कितना आप उनसे पैसा बना सकते हैं। मैं कुछ एग्जाम्पल भी आपको दिखाऊँगा कि कौन-कौन से एग्जाम्पल रहते हैं जो इस टाइप की Website आप क्रिएट करते हैं। तो चलते हैं, उससे पहले चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और फटाफट इस वीडियो को लाइक अभी से कर दीजिए, क्योंकि लाइक बहुत कम आते हैं यार। आपको मैं बार-बार बोलता हूं आप लाइक नहीं करते, आप लाइक नहीं करते जिससे यूट्यूब मेरे वीडियो को प्रमोट नहीं करता, प्रमोट नहीं होता है तो मुझे होपलेस आती है और फिर मैं वीडियो बनाना कई बार मैं मतलब मुझे निराशा होती है, मैं वीडियो नहीं बनाता। तो आप अगर चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाता रहूँ तो मुझे यार, अ, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और एक अच्छा सा कमेंट करते हुए जाइए। इन दोनों से मेरे वीडियो को प्रमोट ज़्यादा मिलेगा, यूट्यूब मेरे वीडियो को ज़्यादा प्रमोट करेगा, जिससे मुझे भी एक मोटिवेशन मिलेगा ताकि आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो लेकर आओ। तो ठीक है, चलते हैं।
चलिए फ्रेंड, हम लैपटॉप की स्क्रीन पर आ चुके हैं। देखिए, जो Website होती है वो अलग-अलग टाइप की होती है। उन Website से अलग-अलग टाइप से पैसा कैसे कमाते हैं वही देखते हैं हम। सबसे पहले मैं आपको शुरू से ही स्टार्ट करता हूँ। यहाँ पर आप एक Website देख रहे होंगे, यह भी एक प्रकार की Website है। इसमें आप देख रहे होंगे जो कंटेंट है वो ब्लॉग फॉर्म में है, मतलब राइटिंग फॉर्म में है। मतलब किसी ने बताया है कि, अ, Easy way to make money quickly, पैसे कमाने के वो आसान तरीके बता रहा है। किसके माध्यम से? एक आर्टिकल के माध्यम से। यहाँ उन्होंने एक आर्टिकल लिखा है, आर्टिकल के माध्यम से ये बता रहे पैसा कैसे कमाते हैं। तो एक जो Website बनाने का फॉर्म है वो इस टाइप का है। इसी का मैं दूसरा एग्जाम्पल दूँ तो एक है ये मनी टुडे, ये भी एक प्रकार से बता रहा है कि 20 ideas to make money online. तो ये भी पैसे कमाने का एक जरिया है। इसमें क्या करते हैं, ये ब्लॉग फॉर्म में अपना आर्टिकल लिखते हैं और उसको अपनी Website पर पब्लिश कर देते हैं। ये इन्होंने रिसर्च किया है, बताया है कि Make Money Online से कौन-कौन से तरीके होते हैं, उसी आधार पे इन्होंने फिर ये आर्टिकल लिखा और अपनी Website पर पब्लिश कर दिया। मैं इसके अगर होम पेज पर पहुंच कर दिखाता हूं आपको दोनों के, तो कुछ इस तरीके से इन्होंने आर्टिकल लिखे हुए आप देख पा रहे होंगे। बहुत सारे आर्टिकल मिल जाएंगे आपको अलग-अलग टाइप के, जो कि ये बता रहे हैं अपनी Website पर। तो ये एक तरीका है। अब इससे पैसा कैसे कमाया जाता है? इससे पैसा ऐसे कमाया जाता है कि आप अपनी एक Website बनाएंगे, चाहे वर्डप्रेस पे बनाएं, वहाँ पर फिर आप अपनी Website पर कंटेंट लिखेंगे, ब्लॉग लिखेंगे और ब्लॉग पर फिर आपको लोग पढ़ने के लिए ट्रैफिक आएगा। जैसे कि किसी ने सपोज सर्च किया कि how to make money online, ठीक है, किसी ने सर्च किया how to make money online, तो सभी आर्टिकल रिजल्ट आपको नीचे मिलते हैं। जैसे कि मैं सिंपली यहाँ लिखता हूँ how to make money online, ठीक है, जैसे ही मैं लिखूंगा तो बहुत सारे रिजल्ट आपके सामने यहाँ पर शो हो जाते हैं। आप अपने हिसाब से कुछ भी यहाँ पर क्लिक कर देते हैं तो सिंपली इस Website या इन, इन जैसी Website पर आप पहुंच जाते हैं। तो ये एक पैसे कमाने का तरीका है। अब ये तो बात हो गई कि आर्टिकल हमने लिखा, ट्रैफिक पहुंचाया, पैसा कैसे कमाते हैं। तो पैसा कमाने का इसी में राज छिपा है। आप देखोगे यहाँ पर कुछ एडवर्टाइजमेंट दिखेंगे आपको, कुछ बैनर पोस्टर आपको दिख रहे होंगे। जैसे कि इन्होंने अभी यहाँ पर कुछ भी आर्टिकल वेब ऐड नहीं लगाए, लेकिन यहाँ पर एक ऐड दिख रहा है, ठीक है, ये किसका, अमेज़न किंडल का है। इसके अलावा नीचे जाओगे तो यहाँ एक ऐड दिख रहा है। तो जो भी बंदे इस ऐड पर क्लिक करेंगे, गूगल एडसेंस से उनको पैसा मिलेगा। तो इस टाइप से Website से पैसा कमाते हैं, इस टाइप के ब्लॉग, इस टाइप के हम कह सकते हैं कि Website, इनको पैसा कमाने का यही तरीका है। एक तरीका और रहता है कि आ ये लोग किसी भी दूसरी कंपनियां या फिर किसी भी ए, मतलब प्रोडक्ट का अपने यहाँ बैनर लगा देते हैं। जैसे कि ये एक बैनर सपोज मान लेते हैं एसबीआई का, तो इस टाइप से बैनर लगाने के बदले में भी उन कंपनियों से ये पैसा लेते हैं। जैसे कि सपोज ये तो एड है, वजह अगर ये इसी टाइप का बैनर होता तो इससे भी ये पैसा कमाते हैं। तो कुछ जो आर्टिकल, कुछ Website जो रहती है इस टाइप से पैसा कमाती है। अब दूसरा तरीका दिखाता हूँ, जैसे कि ये एक हिंदी में है। अगर आप अपनी Website हिंदी में बनाना चाहते हैं तो हिंदी में भी बना सकते हैं। ये एक फेमस Website है जो कि सबसे ज़्यादा रैंक करती है गूगल पर। अगर मैं इनकी ट्रैफिक की बात करूँ तो यहाँ पर आपको मैं ट्रैफिक दिखाऊंगा।
तो कितना मतलब ये कंट्री रैंक चार हज़ार पाँच सौ कंट्री रैंक। और ट्रैफिक की मैं बात करूँ तो यहाँ पर जो मंथली विजिट आता है मतलब छः सौ छिहत्तर के, मतलब छः लाख छिहत्तर हज़ार ट्रैफिक आता है एक महीने का। आप देख सकते हैं ये ट्रैफिक। तो इस टाइप की Website अगर आप बनाते हैं तो ये बिल्कुल पूरी तरह से हिंदी कंटेंट वाली Website रहती है। इसमें बंदा हिंदी में अपना कंटेंट लिखता है, ये भी ब्लॉग ही इसको कहा जाता है। इसमें इन्होंने बताया कि भीम ऐप से पैसे कैसे कमाएं, फ्री ब्लॉग कैसे बनाएं, जियो फ़ोन से पैसे कैसे कमाएं। इसके अलावा नीचे बताया कंप्यूटर क्या है, स्टोरेज क्या है, डेस्कटॉप क्या है। तो इस टाइप से भी आप Website बनाकर पैसा कमा सकते हैं। इस टाइप के जो ब्लॉग होते हैं वो पैसा कैसे कमाते हैं, तो आप देखोगे वो भी गूगल एडसेंस से ही पैसा कमाते हैं। जैसे कि मैं यहीं पर आपको दिखाता हूँ, इसमें आप देखोगे तो इसमें बहुत सारे ऐड दिखेंगे, जैसे एक ऐड ये है, यहाँ से आप मालूम कर सकते हैं। इसके अलावा ऊपर जाओगे तो एक ऐड यहीं मिल चुका है, ये भी एक ऐड है। इसके अलावा बैनर पोस्टर ये लगाते हैं, वहाँ से भी पैसा कमाते हैं। जैसे कि किसी भी हम उसको खोलते हैं तो ये ऐड यहाँ पर मिल चुका है। तो इस टाइप से ये पैसा कमाते हैं। ये आर्टिकल किसी ने पढ़ा, यहाँ साइड से आपको ऐड दिखने लग जाएंगे जैसे ये खुलता है तो। तो ये भी एक पैसे कमाने का माध्यम है। गूगल एडसेंस से ऐड लगाते हैं इस टाइप की और पैसा कमाते हैं। अब तीसरा तरीका है Website se paise kamane का। वो तरीका है इस टाइप की Website बना के। जैसे अमेज़न अपनी Website बनाई, इसने क्या करा, अपने प्रोडक्ट यहाँ पर Website के थ्रू बेच रहा है, ठीक है। इसी टाइप से मैं देखूँ तो फ्लिपकार्ट अपने जो ऑनलाइन प्रोडक्ट है वो अपनी Website के माध्यम से ऑनलाइन सेल करता है। तो आप चाहे तो अपनी Website इस टाइप से भी बना सकते हैं, इस टाइप से भी Website से पैसा कमा सकते हैं। इसमें इन्होंने बहुत सारे प्रोडक्ट को अपनी Website पर लिस्ट कर दिया, वहाँ से ये बेचते हैं और पैसा कमाते हैं। इन दोनों के बारे में आप बखूबी जानते ही है कि कैसे पैसा कमाती है ये दोनों Website. तो ये भी एक तरीका है Website से पैसा कमाने का। अब मैं अगला तरीका दिखाता हूँ। आप अगला तरीका देखोगे तो किचन डॉट कॉम एक ये Website है। इसी टाइप से एक ये मेरी Website है टॉप बेस्ट रिव्यू अड्डा डॉट कॉम के नाम से। अब हम लोग पैसा कैसे कमाते हैं, तो हम लोग जो पैसा कमाते हैं वो है अमेज़ोन के प्रोडक्ट का रिव्यू करके। मतलब आप देखोगे यहाँ पर लिखा है nine best water purifier in India, ठीक है, गाइड एंड रिव्यू। मतलब इन्होंने जो वाटर प्यूरीफायर है इंडिया में उन नौ बेस्ट वाटर प्यूरीफायर का रिव्यू करा है, मतलब उनके बारे में लोगों को बताया है, ठीक है। तो इस टाइप से आप यहाँ पर से देख सकते हैं। यहाँ पर इस टाइप से आप देखोगे इन्होंने पूरे प्रोडक्ट का रिव्यू करा है, प्रोडक्ट की खूबियाँ कमियाँ बताई है। उसके बाद आप देखोगे यहाँ पर उसके प्रोस कॉन्स बताए हैं और यहाँ पर अमेज़न की लिंक दे दी है। इसी टाइप से मेरे ब्लॉग पर मैं लेके जाऊँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे टाइप के आपको यहाँ पर जो रिव्यू है वो मिल जाएंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर किसी को भी खोल लेता हूँ, जैसे कि ये बेस्ट वाटर प्यूरीफायर खोल लेता हूँ, तो इसमें भी मैंने सेम उसी टाइप से बताया है। जैसे कि ये मैंने एक रिव्यू लिखा है, आप पढ़ सकते हैं। इस रिव्यू को मैंने बताया है, यहाँ पर उस बेस्ट वाटर प्यूरीफायर जो भी है कैंट का, उसका रिव्यू करा है, उसकी एक अमेज़न की लिंक दे दी। जो भी इस लिंक पर अमेज़न पर पहुंचेगा, जो भी वहां से कुछ खरीदेगा, बदले में मुझे कमीशन मिलेगा। तो हम लोग इस टाइप की Website से पैसा कमाते हैं। इसमें हमें अमेज़न पैसा देता है। हमने अमेज़न के प्रोडक्ट की लिंक यहाँ दे दी, जो भी इस लिंक से वहाँ से पैसा कमाएगा, बदले में हमें पैसा मिलेगा। जैसे कि वाटर प्यूरीफायर किचन कैटेगरी में आता है, एक वाटर प्यूरीफायर अराउंड दस हज़ार का मिलता है और अमेज़ोन हमें दस परसेंट कमीशन देता है। तो मतलब हमने एक भी वाटर प्यूरीफायर बेच दिया तो हमें दस परसेंट मतलब एक हज़ार रुपये हमें मिल जाते हैं। तो इस टाइप से हम जितने ज़्यादा प्रोडक्ट बेचेंगे हमारी लिंक के थ्रू, उतना ही पैसा इस Website से हम कमाएंगे। तो एक ये भी तरीका है अपनी Website से पैसे कमाने का, समझ गए होंगे आप। अब अगली हम देखते हैं कि और कौन से तरीके हैं best way earn money from website. तो यहाँ पर एक तरीका ये भी है, इसमें क्या हो रहा है कि जोमेटो की Website है और मैं दिखाऊँ तो ओला उबर की Website है, सॉरी ओला की Website है। इसमें ये क्या करते हैं, अपनी जो भी सर्विस है, सर्विस बेस्ड Website है, अपनी जो भी सर्विस है वो Website के थ्रू देते हैं, ठीक है। जैसे कि ये जोमेटो आप समझते हैं फूड डिलीवरी कंपनी है, तो जो भी अपनी सर्विस है यहाँ से देते हैं, लोग इस सर, इस Website पर आएंगे, इनका सर्विस को ऑर्डर करेंगे और इनको बदले में सामने वाले से पैसा मिलेगा, जो भी रेस्टोरेंट है वहाँ से, ठीक है। और साथ में अपनी जो भी Website है और जो भी अपनी सर्विस है उसके बारे में लोगों को फुल अवेयरनेस यहाँ से ये दे देते हैं, ठीक है। उस टाइप से भी Website बनती है। अगला जैसे ओला में दिखाता हूँ तो ओला भी अपना जो भी सर्विस है उसके बारे में अपनी Website पर लोगों को बताती है, जैसे कि क्या-क्या उसकी क्या फंक्शन है, क्या फैसिलिटीज़ है, यहाँ पर क्या आपको मिलेगा, प्रोवाइड क्या हो रहा है, सब दिखाएगा। साथ ही यहाँ से उनकी सर्विस भी ले सकते हैं, मतलब आप ओला जो टैक्सी है उसे बुक कर सकते हैं, कैब बुक कर सक-, कर सकते हैं। तो इस टाइप से कुछ Website इस टाइप से पैसा कमाती है, आप समझ गए होंगे, ठीक है। इन सभी Website को बनाना बड़ा सिंपल है। आप वर्डप्रेस पर, आजकल तो सब Website वर्डप्रेस पे बनती है, मेरी जो Website है ये भी वर्डप्रेस पे बनी है। तो इस टाइप से आप अपनी Website वर्डप्रेस पे बना सकते हैं। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, होस्टिंग वहां से परचेस कर लीजिए और डोमेन आप गोडैडी से खरीद लीजिए और आसानी से Website बना लीजिए।
अब मैं अगला तरीका दिखाता हूँ। एक Website पैसे कमाने का ये भी है। इसमें क्या करते हैं, ये लोग अपने जो भी इंग्लिश में जो भी अपना कंटेंट है, जैसे कि इनका एक यूट्यूब चैनल है ब्लॉगिंग टिप्स के नाम से, ये क्या करते हैं, वहाँ से ट्रैफिक अपनी Website पे पहुँचाते हैं और यहाँ पर से आर्टिकल उसके बारे में लिख के और ब्लॉगिंग के बारे में लोगों को अवेयर करते हैं। ये भी एक तरीका है जिसमें वो अलग-अलग टाइप से, जैसे the best free platform for new blogger, company guide to installation WordPress, तो इस टाइप से भी ये हम कह सकते हैं ब्लॉग फॉर्म में ही लोगों को बताते हैं, तो इस टाइप से भी पैसा कमाते हैं। अब मैं अगला तरीका आपको दिखाता हूँ। ये पूरा वीडियो देखना, आपको बहुत सारे तरीके मिलेंगे पैसे कमाने के, वो भी मैं बताऊंगा कि कैसे कमाते हैं। एक ये Website है गवर्नमेंट की। अब ये लोग क्या करते हैं, जैसे यूपीएससी की Website है, ये यूपीएससी की जो भी फॉर्मेट है, जो भी जानकारी है, वो यहाँ पर अपलोड करते हैं और इस टाइप से पैसा, पैसा तो क्या कमाते हैं, तो एड लगाते नहीं है। तो एक तरीका ये भी है मतलब Website बनाने का। अगर मैं बताना चाह रहा था कि सरकारी Website भी होती है, तो इस टाइप से Website होती है, जैसे कि किसी भी एग्ज़ाम की या गवर्नमेंट की किसी भी स्कीम की Website हो सकती है, कुछ भी हो सकती है, ठीक है। तो ये भी एक Website का फॉर्मेट है Website बनाने का। अब अगला दिखाता हूँ। जैसे कि मैं अगला दिखाऊँ तो ये है एक डिजिटल मार्केटिंग सर्विस वाली Website. इसमें क्या रहता है, ये सर्विस मतलब अपना कोर्स सेल करते हैं, अपने कोर्सेस अपने सर्विस देते हैं लोगों को, अपनी क्लाइंट यहाँ से बनाते हैं। इसमें क्या रहता है, जैसे किसी को डिजिटल मार्केटिंग करना अपनी कंपनी की, तो इन्होंने अब सामने वाला किसी को अगर डिजिटल मार्केटिंग करना तो वो बंदा आपसे कैसे टच कहाँ मिलेगा, तो इन्होंने अपने क्लाइंट के लिए एक Website बना दी है। मतलब जिसको भी अपने कंपनी के लिए डिजिटल मार्केटिंग करना, वो हमारी Website पर आ जाइए, पूरी जानकारी आप यहाँ से मिल जाएगी आपको, पढ़ सकते हैं हमारी कंपनी क्या-क्या सर्विस प्रोवाइड करवाती है, क्या-क्या सर्विस फैसिलिटीज़ देती है, और अगर आपको प्रोजेक्ट देना है तो यहाँ से प्रोजेक्ट के ऊपर डिस्कस कर सकते हैं और हमें इस कॉन्टैक्ट नंबर पे या फिर इस टाइप से हमारी प्रोजेक्ट दे सकते हैं, हम आपकी कंपनी के लिए डिजिटल मार्केटिंग कर देंगे। तो ये भी एक तरीका है। अब इनको बेनिफिट क्या होगा कि इनको इस Website के द्वारा क्लाइंट मिल जाएंगे, कस्टमर मिल जाएंगे और उनकी सामने वाली सर्विस की या सामने वाली Website की डिजिटल मार्केटिंग कर देंगे ये, और बदले में उनसे मोटी फीस ले लेंगे उनकी Website को रैंक कराने के बदले या उनकी कंपनी या Website का प्रमोशन करने के बदले। तो ये भी एक तरीका है। इसी का एक दूसरा रूप दिखाता हूँ, जैसे ये, ये भी डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी है जो कि एसईओ सर्विस देते हैं। इसके बाद दूसरे टाइप की सर्विस और भी देते होंगे, जैसे कि digital marketing, social media marketing. तो इस टाइप से भी लोग पैसा कमाते हैं, ठीक है। तो ये कुछ तरीके थे जिससे कि आप अलग-अलग टाइप की Website बनाइए या किसी भी जो आपको अच्छी लगी उस Website को बना लीजिए, उस Website को वर्डप्रेस से बना लीजिए। होस्टिंग डोमेन कहाँ से खरीदना है मैंने बता दी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। होस्टिंग की वहाँ से आप परचेस करेंगे आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। मतलब एक होस्टिंग मतलब एक डोमेन बारह सौ रुपये का, हज़ार रुपये का, एक होस्टिंग लगभग तीन चार पाँच हज़ार की, अराउंड सात हज़ार की। एक साल का प्लान अगर लेते हैं तो दस हज़ार रुपये में आपकी एक Website बन जाएगी। Website कैसे बनाते हैं अगर मुझे कमेंट करेंगे तो मैं Website बनाना भी आपको सिखा दूंगा। तो उस टाइप से आप Website बना सकते हैं। आपको किस टाइप की Website बनाना पसंद है और किस टाइप की Website आपको अच्छी लगी इनमें से मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। साथ ही अगर आपके कोई क्यूरी या सवाल है तो वो भी मुझे कमेंट कर देना, जिससे कि मैं आपकी हेल्प वहीं कर दूंगा, ठीक है। और लिंक में टेलीग्राम, इंस्टाग्राम का हमारा लिंक भी दे रखी है, उसे भी जाके ज्वाइन कर लो, जिससे कि वहीं पर मैं आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व कर दूंगा। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपने जाना होगा कि how to make money with website for beginner. तो इस टाइप से आप Website से पैसा बना सकते हैं। मिलते हैं और किसी नए वीडियो में। चैनल को जाते जाते सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को पसंद आए तो लाइक भी करते हुए जाना।